Hello friends, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों मैं Prince dwivedi आज एक नई वीडियो के साथ आपके सामने उपस्थित हूं और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं section 141 of the Indian Penal Code. ठीक है दोस्तों, तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना और आप हमारे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हो जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दिया है। और कमेंट में दोस्तों ज़रूर बताया करिए कि आपको मेरी वीडियो और मेरा एक्सप्लेनेशन कैसा लगा, और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा और अच्छी नहीं लगे तो डिसलाइक करके जाइएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम स्टार्ट कर लेते हैं section 141 of the Indian assembly के बारे में, हिंदी में जिसको बोलते हैं विधि विरुद्ध जमा।
Unlawful assembly
तो देखो दोस्तों ये सेक्शन क्या बोलता है कि जब पांच या फिर उससे ज़्यादा लोग, ठीक है, इकट्ठे होते हैं, ठीक है, जब पांच या उससे ज़्यादा लोग इकट्ठे होते हैं एक कॉमन ऑब्जेक्ट के साथ, मतलब उनका उद्देश्य कॉमन रहता है। क्या उद्देश्य रहता है? ओवरव्यू बाय क्रिमिनल फोर्स और show of criminal force, the central government और एनी स्टेट गवर्नमेंट और द पार्लियामेंट और the legislature of any state और any public servant in the exercise of lawful power of such public servant. कहने का मतलब दोस्तों कि अगर पांच लोग या उससे ज़्यादा लोग कॉमन ऑब्जेक्ट के साथ किसी सेंट्रल गवर्नमेंट को या फिर स्टेट गवर्नमेंट को या फिर संसद को या फिर किसी, ए, स्टेट की लेजिस्लेचर को या फिर कोई पब्लिक सर्वेंट को जो कि अपनी लॉफुल पावर को एक्सरसाइज कर रहा है उसको ओवरवे करते हैं। ओवरवे का मतलब होता है आतंकित करते हैं, परेशान करते हैं क्रिमिनल फोर्स का यूज करके दोस्तों, ठीक है, क्रिमिनल फोर्स का यूज करके किसी सेंट्रल गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को या फिर पार्लियामेंट को या फिर लेजिस्लेचर ऑफ एनी स्टेट को या फिर किसी पब्लिक सर्वेंट को जो कि अपनी लॉफुल पावर को एक्सरसाइज कर रहा है उसको आतंकित करते हैं, उसको डराते हैं, ठीक है, क्रिमिनल फोर्स का यूज करके, तो वो unlawful assembly कही जाएगी। ठीक है दोस्तों, ये था पहला। अब दूसरा क्या है? To resist the execution of any law और ऑफ एनी लीगल प्रोसेस। कहने का मतलब दोस्तों कि to resist the execution of any law और ऑफ एनी लीगल प्रोसेस, जब ये पांच लोग या उससे ज्यादा लोग जो इकट्ठे हुए हैं कॉमन ऑब्जेक्ट के साथ, वो किसी भी लॉ के एग्जीक्यूशन को रिसिस्ट करते हैं, मतलब कि किसी विधि के या किसी वैध आदेशिका के निष्पादन का प्रतिरोध करना। मतलब कि दोस्तों कि अगर कोई लॉ है जिसको फॉलो किया जाना है लेकिन कुछ लोग इकट्ठे होके उस लॉ को फॉलो नहीं होने दे रहे हैं कि उसको मतलब, अ, लोग ना फॉलो कर पाएं। जैसे मैं आपको बहुत अच्छा एग्जांपल देता हूं, अभी फार्म बिल बना था, ये जो किसानों का बिल बना था जिसको आप ब्लैक बिल भी बोलते थे, ठीक है, तो कितने लोग इकट्ठे होके उस लॉ को एग्जीक्यूट नहीं होने दे रहे थे, ठीक है, फिर बाद में वो लॉ को वापस लेना पड़ा, है ना। तो वो unlawful assembly थी दोस्तों, क्योंकि वो जो लोग थे ना वो लॉ को फॉलो नहीं करने दे रहे थे, उस लीगल प्रोसेस को, लीगल प्रक्रिया को जो नहीं मान रहे थे, ठीक है। और इसको आप पहले में भी ले सकते हो कि वहां पे वो देख रहे थे आप क्रिमिनल फोर्स का यूज कर रहे थे, ट्रैक्टर घुमा रहे थे चारों तरफ, ठीक है, पुलिस को डरा रहे थे, आंसू गैस के गोले फेंके गए थे, तो ये सब कर रहे थे। तो ये सब क्या था दोस्तों, ये unlawful assembly था, विधि विरुद्ध जमाव था, ठीक है दोस्तों। तीसरा कंडीशन क्या बोलता है दोस्तों यहाँ पे, तीसरा कंडीशन बोलता है टू कमिट एनी मिसचीफ और क्रिमिनल ट्रेसपास और अदर ऑफेंसेस, या फिर वो पांच लोग या उससे अधिक लोग कोई मिसचीफ करने के लिए इकट्ठा हुए हैं, या कोई क्रिमिनल ट्रेसपास करने के लिए, या फिर अदर ऑफेंस और भी कोई अपराध करने के लिए अगर इकट्ठे हुए हैं तो वो भी unlawful assembly मानी जाएगी। फोर्थ क्या है दोस्तों कि by means of criminal force और शो ऑफ क्रिमिनल फोर्स, मतलब कि आपराधिक बल का प्रयोग करके या आपराधिक बल दिखा करके, to any person to take और obtain possession of any property और to deprive any person of the enjoyment of a right of way or the use of water or other incorporeal right of which he is in possession or enjoyment or to enforce any right or suppose right। कहने का मतलब दोस्तों कि मान लो ये पांच लोग या इससे ज़्यादा लोग जो इकट्ठे हुए हैं, ये क्रिमिनल फोर्स का यूज करके किसी व्यक्ति को उसके प्रॉपर्टी को कब्जा कर लेते हैं, उसकी प्रॉपर्टी संपत्ति पर कब्जा कर लेते हैं, ठीक है, या किसी व्यक्ति को किसी मार्ग के अधिकार को उपभोग करने से रोकते हैं, कि मतलब बोलते हैं कि ये रास्ता तुम नहीं यूज कर सकते, ऐसा रोक देते हैं, वो रास्ता यूज नहीं करने देते, या फिर द यूज ऑफ वाटर, पानी का भी यूज करने के लिए मना करते हैं, ठीक है, या फिर कोई भी ऐसा इनकॉर्पोरियल राइट है, अमूर्त जो अधिकार है उसको भी करने से रोकते हैं, ठीक है, तो भी दोस्तों ऐसा, ऐसी जो असेंबली होगी वो unlawful assembly मानी जाएगी। फिफ्थ पॉइंट क्या बोलता है दोस्तों कि by means of criminal force और show of criminal force to compel any person to do what he is not legally bound to do और to omit to do what is legal. कहने का मतलब दोस्तों कि क्रिमिनल फोर्स का यूज करके या फिर क्रिमिनल फोर्स को दिखा करके, आपराधिक बल का प्रयोग करके या आपराधिक बल को दिखा करके किसी पर्सन को कंपेल करना, उसको मजबूर करना कि वो कोई काम करे या कोई काम ना करे, अगर वो कोई काम कर रहा है तो उसको रोकना, ठीक है, जो लीगली इंटाइटल्ड है, मतलब लॉ के द्वारा वो करने के लिए बाध्य है, उसका हक है कि वो करे, लेकिन वो लोग मना कर रहे हैं, रोक रहे हैं उसको, या फिर वो लीगली इंटाइटल्ड नहीं है करने के लिए, लेकिन लोग उसको मजबूर कर रहे हैं वो करने के लिए, तो वो unlawful assembly होगी। तो दोस्तों ये पांच चीजें थी जो अगर पांच लोग इकट्ठे होके या उससे ज्यादा लोग इकट्ठे होके करते हैं तो वो unlawful assembly कही जाएगी। दोस्तों एक बात और बताना चाहता हूं आपको कि unlawful assembly के लिए कम से कम पाँच लोग होने चाहिए। मतलब अगर चार लोग इकट्ठे होके ये सब काम करते हैं तो that will not be called as a unlawful assembly, उसको विधि विरुद्ध जमाव नहीं कहा जाएगा। कम से कम पाँच होने चाहिए। अगर पाँच हैं और अगर ये पाँचों चीजें वो करते हैं तभी वो विधि विरुद्ध जमाव होगी। दोस्तों आशा करता हूं आपको ये सेक्शन समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले सेक्शन में।